हेलो ब्रिलियंट्स, अभी हम कर रहे हैं 6th Class के लिए NCERT math chapter number 7 fractions try these है। ये पेज नंबर 155 का क्वेश्चन नंबर 2 अभी हम इस ट्राई these का करेंगे। इसका हम पहले कर चुके हैं वीडियो। अब इस क्वेश्चन को ध्यान से समझिए जो अभी हम करने जा रहे हैं। इसमें क्या दिया हुआ है और इसे कैसे करना है, स्टेटमेंट कैसे लिखनी है। Mother asked Neelu and her brother to pick stones from the wheat. मम्मा ने क्या कहा, नीलू को और उसके भाई को, मतलब दोनों भाई बहनों को वीट यानी गेहूं में से ये जो पत्थर होते हैं, कंकर पत्थर, वो चुगने के लिए कहा। जैसे कि मान लिया कि ये एक थाली है और इस थाली के अंदर पड़े हुए थे क्या, गेहूं। गेहूं के अंदर भी कहीं पर यहाँ पर छोटे-छोटे पत्थर होते हैं, तो वो पत्थर चुगने के लिए कहा, क्योंकि अगर मान लिया रोटी के अंदर वो कंकर पत्थर पिसे हुए आ जाए तो रोटी में किरकिराहट आएगी, तो आप उसे खाओगे कैसे, नहीं खाओगे ना। तो इसके लिए वो कहा गया कि इसको चुग ले, तवे के ऊपर जो रोटी बनेगी ताकि वो स्वादिष्ट बन सके। और बच्चे जो है वो करते रहते हैं, आ, शरारतें, तो उनको कुछ काम भी लगा दिया उन्होंने। क्लियर है? तो नीलू और उसके भाई को कहा गया ये जो कंकर पत्थर होते हैं गेहूं में, उनको चुगने के लिए। Neelu picked 1/4 of the total stones in it and her brother picked up 1/4 of the stones. Neelu और उसका भाई दोनों ही इंटेलिजेंट निकले, काम में चुस्त। तो टोटल कंकर पत्थरों के उन्होंने दोनों ने 1/4 1/4 जो फ्रैक्शन है वो निकाल दिए। नीलू ने भी 1/4 निकाले और नीलू के भाई ने भी 1/4 पत्थर जो उसमें से निकाल दिए। What fraction of the stones did both pick up together? अब दोनों ने मिल करके कितना फ्रैक्शन, कितना पार्ट उसमें से निकाल लिया कंकर पत्थर का, वो हमें निकालना है, वो हमें बताना है। Is that clear? एक बार के लिए अगर आप इसे सम अप करना चाहें तो क्या होगा, क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, जो नीलू और उसका छोटा भाई, इन दोनों को कहा गया गेहूं में से कंकर पत्थर निकालने के लिए। तो जो नीलू है इसने निकाले 1/4 कंकर, और जो नीलू का जो भाई है वो बोला मैं भी तेरे से कम नहीं, और उसने भी क्या किया, 1/4 कंकर निकाल दिए। Is that clear? और अब हमें बताना है इन दोनों ने मिल करके कितने फ्रैक्शन, कितने कंकर जो फ्रैक्शन के अंदर कितने जो कंकर है वो निकाल दिए, हमें ये बताना है। तो चलिए इसके स्टेटमेंट क्या होगी, कैसे लिखेंगे वो देखते हैं। तो इसकी स्टेटमेंट होगी Neelu picked stones is equal to fraction के अंदर उसने निकाले वन फोर्थ, क्लियर है। और जो भाई है उसने कितने निकाले, यंगर ब्रदर पिक्ड स्टोन्स, तो उसने भी वन बाय फोर ही निकाले। अब यहाँ पर बोथ के लिए बात आई है, both pick up together what fraction, कितना फ्रैक्शन। तो यहाँ पर स्टेटमेंट लिखेंगे both picked stones together is equal to, दोनों Fractions को कर देंगे हम plus one by four plus में वन बाय फोर, क्योंकि दोनों का डेनोमिनेटर सेम है इसलिए जो न्यूमरेटर है उनकी एडिशन या सब्ट्रैक्शन आसानी से हो सकती है और इस केस में एडिशन होगी, मतलब आपको मिला टू बाय फोर। अगर इसे लोवेस्ट फॉर्म में हम निकाले तो कुछ यहाँ पर कटने वाला है, वो क्या कटेगा, कुछ दोनों ऊपर नीचे से डिवाइड हो जाएगा, मतलब ये भी टू से डिवाइड हो रहा है और ये भी। याद रखिएगा सेम नंबर से डिवाइड करना होगा। इसे आप ऐसे काट के भी दिखा सकते हैं, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, या फिर ऐसे डिवाइड के रूप में लिख करके, तो आपको मिलता है वन बाय टू। ठीक है, तो ये आपका जो वन बाय टू है ये आंसर हो गया। और अगर मान लिया कि इसको आप और तरीके से लिखना चाहते हैं तो फिर आप लिखेंगे they both picked stones, they both picked half of the stones, ये स्टेटमेंट आप लिख देंगे। हाफ का मतलब क्या हुआ, जो ये हमारी वन बाय टू वैल्यू आई ये हाफ ही होती है। तो इस तरीके से आप इसकी स्टेटमेंट लिख करके आप इसके आंसर को लिख सकते हैं। ठीक है, तो कोई दिक्कत है तो आप कमेंट बॉक्स में कहिएगा, मैंने उसको पूरी करने की, दिक्कत को ख़त्म करने की, समस्या का समाधान करने की पूरी कोशिश करूँगा। Thank you students for watching your own video. Next video में हम करेंगे इसके क्वेश्चन नंबर टू के बाद जो क्वेश्चन नंबर थ्री है उसके सॉल्यूशन को। Always have a great time, bye.